सत्संग भवन में चल रही शिव महापुराण कथा में गणेश जन्मोत्सव बड़े धूमधाम के साथ मनाया गया, जिसमें मखाने बिस्कुट खिलौने लुटाए, गजानंद जन्म सुनवाए, गौरा रानी दो बधाई भजनों पर महिलाओं ने नृत्य किया। कथावाचक पंडित मुकुट बिहारी शास्त्री ने कहा कि जिस घर में शिव अभिषेक, शिव आराधना, गणेश आराधना, पांच देवताओं की पूजा होती है, उस घर में हमेशा उत्सव होते हैं। गणेश जी का उत्सव मनाने से तीन चीजें घर में हमेशा रहती है, विद्या, बुद्धि, बल। गणेश हल्दी और दुर्वा से अति प्रसन्न होते हैं। उनका नित्य दर्शन करने से हमारे सभी कार्य निर्विघ्न संपन्न होते हैं। शिव महापुराण की कथा का वर्णन करते हुए उन्होंने कहा कि जीवन में अपने विचार किसी पर थोपना नहीं चाहिए, अपनी बात उन्हें समझ रखे जहां आपको सुनने वाला हो। स्वयं को श्रेष्ठ साबित करने से रिश्ते खराब होते हैं। जिस प्रकार पानी और आग में नहीं बनती, उसी प्रकार आपकी बात किसी से नहीं बनती, वहां से दूर बनाए रखो ताकि आपस में कटुता ना रहे। महादेव मृत्युलोक के देवता है, वह हमारी खुशियां गम दोनों को बांटते हैं। श्रावण मास में महादेव को एक महीने तक इसलिए मानते हैं क्योंकि वह कालों के काल महाकाल हैं। महिला मंडल ने शिव महापुराण का पूजन कर आरती उतारी एवं प्रसाद वितरण किया।